वेलो बाइक लवर्स और क्या हाल चाल है सबके तो दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे एक बड़े ही वर्दी अपग्रेड के बारे में जो की है नैनो फाइबर एयर फिल्टर जो आता है वे टू स्पीड कमपनी की तरह से वैसे अगर आप मार्केट में जाते हैं तो सबसे ज़्यादा बेस्टिन ग्लास है वेकॉज जो कैपासिटी है वे टू स्पीड की वो सबसे ज़्यादा है तो के एनन के अगर मैं बात करूँ तो वो 55CFM देता है और इस जो स्टॉक है हमारा वो 45CFM देता है और जो वे टू स्पीड का फिल्टर है वो देता है हमें 65 5 CFM जो कि सबसे ज़ादा है और सबसे ज़ादा इसकी filtration capacity है all amongst its last ठीक है तो आज की वीडियो में बात करेंगे way to speed की तरह से आने वाले filter की और unboxing कर लेते हैं डबा मेरे पास पड़ा हुआ है ऐसा कुछ box packing आती है cost around इसकी 30 200 के आसपास है और with including shipping तो ऐसा कुछ निकल के आता है box packing और इस में से यह है filter और इसको unbox कर लेते हैं तो यह रहा जी filter काफी बढ़िया लग रहा है stock के comparatively तो बहुत ही अच्छा लग रहा है fit finish काफी अच्छी है और अभी इसको install करेंगे और यह आता है stage 2 kit snorkel जो की आपका stock जो snorkel है वो हट जाएगा उसकी जगा पर यह लग जाएगा और इसके बाद हम try out करेंगे कैसी response आता है throttle response कैसा है mileage कैसा माइलेज कंपेर करेंगे और पूली तरह से proper review उसको मैं करने की कोशिश करूंगा तो पर्स पार्ट में इसका unboxing and installation है अभी करने कर दिया है installation की तरफ चलते हैं तो चलिए तो दोस्तों बाइक अपना मैंने पूरा खोल लिया है और आप देख सकते हैं seat वागरा निकली होई है toolkit मैंने निकाल ली थी और यह पड़ी है seat और यहां पर बेसिकरी लगेगा हमारा यह filter और स्टॉक वाला इसमें से बाहर आएगा तो पड़ाफर्ट मैं इसको पोलता हूं और आप प्रोसेस देखीजिए पड़ाफर्ट टाइंग लाट्स में है कि कि ओू प्रोसे के अगए बेस्टिए जाइड़ा आट बहाएखर्ट मैं आपर सब्सक्राइब है झाल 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 तो दिखिए यह हो चुका है इंस्टॉल ऐसा कुछ आता है लोग इसका और अभी इसको चला के कंपेर करेंगे झाल झाल